Hello everyone, welcome to my channel Naturence Beauty World. कैसे हैं आप सब? आज अपनी इस वीडियो में आपको दिखाने वाले एक बहुत ही प्यारा सा bridal makeup tutorial. अगर आपके पास कंसीलर नहीं है, आपके पास सिर्फ एक फाउंडेशन है, आप थोड़ा सा ब्राइटनेस देना चाहते हैं और आपके पास कंसीलर नहीं है, तो आप किस तरीके से क्या कर सकते हैं ये होगा मेरी वीडियो में। और आप एक महंगे प्रोडक्ट के साथ एक सस्ता कंसीलर किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं ये भी दिखाने वाली हूँ आपको। और मेरी रियल ब्राइड है तो आप देखेंगे कि किस तरीके से मैंने इन पर किया है। ऐसा नहीं है कि आपके पास प्रोडक्ट नहीं है और आप अपनी ब्राइड पे करना चाहते हैं तो कर नहीं सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। वीडियो में चलते हैं जल्दी से, और वीडियो में जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Facebook पे फॉलो करिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो जरूर करिएगा। आप देख सकते हैं ये मेरी आज की ब्राइड, ये दोनों सिस्टर है, दोनों का makeup आज ही है। एक ने मेहरून लहंगा पहना है, एक ने रानी कलर का। तो चलिए makeup शुरू करते हैं। makeup से पहले हमें स्किन केयर करना होता है और स्किन केयर करने से पहले आपको अपनी ब्राइड की स्किन देखनी होती है। मेरी ब्राइड की स्किन है सेंसिटिव और यहाँ पर कोई ड्राइनेस नहीं है इनके, सेंसिटिव के साथ साथ इनकी स्किन बिल्कुल नॉर्मल है। और यहाँ पर मैं वी एल सी सी का क्लींजिंग मिल्क यूज़ किया था मैंने, सेकंड पे टोनर यूज़ किया है मैंने एल्प गुडनेस का, थर्ड पे यूज़ किया है सीरम गुड वाइब्स का, और फोर्थ पे मॉइस्चराइज़र लिया है मैंने न्यूटी डर्मा का। अब आ जाएगा हमारा नेक्स्ट एच डी प्राइमर। यहाँ पर मैं एच डी प्राइमर यूज़ कर रही हूँ एले गर्ल का। और इसके बाद ये हमारा स्किन केयर कंप्लीट हो जाता है। इसमें आप अभी लिप बाम और इंक्लूड करेंगे, लिप बाम मैं स्टे का यूज़ करूँगी। नेक्स्ट आ जाता है हमारा आईब्रो डिफाइनर। आईब्रो डिफाइनर मैंने आपको दो दिखाए हैं, एक है यूरोप गर्ल का जो बहुत ही लो बजट में आता है, एक है माइग्लम का जो बहुत हाई बजट में आता है। अगर आपका बजट जैसा भी आप उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। आईब्रो को इस तरीके से डिफाइन करेंगे, कोई भी करेक्शन होगी तो उसे ठीक कर लेंगे, स्पूल की हेल्प से सेट कर देंगे। उसके बाद ले लेंगे पीएसी का कंसीलर। अगर आपके पास पीएसी का कंसीलर नहीं है तो आप ओलिविया पेन स्टिक में वाइट वाली आती है, आप वो ले सकते हैं। उससे एक अच्छा सा आई बेस बना सकते हैं इस तरीके से। इससे क्या होता है, परफेक्ट आई शेडो लगती है, आपके आई शेडो के कलर उभर के दिखते हैं। ब्यूटी ब्लेंडर लेंगे, उसे सेट कर देंगे, फिर कॉम्पैक्ट से सेट करेंगे। उसके बाद सबसे पहले मैंने सिल्वर हाइलाइटर लगाया है, उसके बाद मैं आई शेडो का मेन कलर लूँगी। सबसे पहले मैं यहाँ पर लाइट ब्राउन ले रही हूँ। मैं कोई कलर के अकॉर्डिंग आई शेडो नहीं लगाने वाली हूँ, ड्रेस कोड के अकॉर्डिंग बिल्कुल भी नहीं। हल्का ब्राउन लूँगी, डार्क ब्राउन लूँगी, उसके बाद थोड़ा सा इसमें हल्का सा ब्लैक इंक्लूड कर दूँगी ताकि मरून जैसा मिले हमें। और फ्रंट में बिल्कुल नेचुरल सा हल्का सा सिल्वर, ये हमारा मिक्स है सिल्वर गोल्ड, ये दूंगी, प्रॉपर सिल्वर नहीं देने वाले हूँ। और काफ़ी सिंपल और अच्छा लुक आएगा। ऊपर से एक बार फिर ब्लेंड कर देंगे और आइज़ में इस तरीके से नीचे भी कर देंगे।
ये हमारी आई शेडो कंप्लीट हो गई है, आप देख सकते हो बिल्कुल नेचुरल है और makeup के बाद बहुत सुंदर लगेगी। आप चाहें तो यहाँ पर इस तरीके की मिस रोज़ की लिक्विड आई शेडो लेकर, ग्लिटरी है ये, थोड़ा सा इस तरीके से लगा सकते हैं, या आप इसके साथ पाउडर ग्लिटर मिक्स करना चाहें तो भी कर सकते हैं। ये देख सकते हैं, इससे उभर के आ जाती है और शेड भी काफ़ी अच्छा नज़र आता है। उसके बाद लाइनर लगाएंगे, लिक्विड लाइनर ले रही हूँ मैं यहाँ पर मेबलिन का, लॉन्ग लास्टिंग लाइनर है और आपके बजट में ही आ जाता है। विंग्स नहीं निकालूंगी बिल्कुल भी, अंदर ही अंदर रखेंगे आइज़ को, आइज़ के लाइनर को। अब ये ले रहे हैं कंसीलर पैलेट इनसाइट की, काफ़ी अच्छी है कलर करेक्शन के लिए भी और पूरा प्रॉपर बेस बनाना चाहें तो भी बना सकते हैं। आ, ये देख सकते हैं मैंने ऑरेंज और थोड़ा सा डार्क शेड मिक्स करके लिया है ताकि प्रॉपर ऑरेंज ना लगाना पड़े, और इस तरीके से कलर करेक्शन कर दिया मैंने। और यहाँ पर देख सकते हैं ये शेड लिया है मैंने अपनी सुप्रा पैलेट से, क्योंकि इनकी स्किन पे थोड़ा थोड़ा साइडों में ड्राइनेस है नोज़ के आसपास, तो सुप्रा पैलेट में से आप इनकी स्किन का टोन ले सकते हैं, जैसे सिक्स टू सिक्स बी इनका स्किन टोन है तो वो ले लीजिएगा और ऊपर से आप लगा दीजिएगा जी वन सिक्स फाइव, थोड़ा सा बहुत ही अच्छा बेस बनता है। अब ये देख सकते हैं मैं थोड़ा सा जी वन सिक्स फाइव लगा रही हूँ, जिससे बहुत अच्छा बेस उभर के आएगा। लेकिन आप यहाँ चाहते हैं कि आपके पास कोई शेड नहीं है कंसीलर के लिए, तो आप ओलिविया का वाइट वाला ये ले सकते हैं। इससे बहुत अच्छा प्रॉपर एकदम जो हमारा नेचुरल जाता है। आपने देखा होगा जी वन सिक्स फाइव का एक सौ पैंसठ है जो हमारा क्रायोलान में सुप्रा में, उसके साथ अगर मैं ये मिक्स कर रही हूँ ये थोड़ा ब्राइटनेस देगा आपको। आप चाहते तो पीएसी का कंसीलर भी लगा सकते थे, मेरे पास था, पर मैं दिखाना चाहती हूँ कई बार आपके पास कंसीलर नहीं होता है तो ऐसा नहीं है कि आप वही यूज़ नहीं कर सकते हैं।
ये जो ओलिविया पेन स्टिक है इसका नंबर है सेवन और ये किसी में मिक्स करके आप कर सकते हैं।
एकदम प्रॉपर वाइट है, किसी में भी मिलाएंगे ये आपको बहुत अच्छा सा शेड उभार के देगा। आप देख सकते हैं कितनी जल्दी बेस चेंज हो गया है। तो मैंने हाईलाइटिंग एरिया पे दोनों को मिलाकर किया है। आप भी एक बार ये ट्रिक ज़रूर ट्राई करिएगा, अच्छा लगेगा और कुछ नया बताया अच्छा लगा आपको तो मुझे ज़रूर बताएगा। अगर आपको बेस थोड़ा ज़्यादा लगता है तो अपना एक पॉलिशिंग ब्रश लीजिएगा और हल्का हल्का सा सब पूरे फेस पर एक बार हल्का हल्का सा कर दीजिएगा। इससे जितना एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होता है हट जाता है। अब यहाँ पर लेंगे ले लेंगे अपना माई ग्लैम का ये बनाना पाउडर, हल्का हल्का आईज पर लगाएंगे आईज़ के नीचे ताकि आईज़ का makeup अच्छे हो सके। और करना चाहें तो इसी से साइड में भी कर सकते हैं, थोड़ा सा फेस और ज़्यादा उभर के आता है। उसके बाद अपनी आईज़ के makeup को कंप्लीट करेंगे। जो शेड हमने पहले लगाया था एक बार दोबारा लगाऊंगी और आप देख सक-, सकते हो मैं लेंस लगाना बिल्कुल भूल गई और makeup पूरा करे जा रही थी, बट मैं लेंस अभी लगाऊंगी। देखिएगा कि लेंस के बाद इनका लुक कितना अच्छा आएगा। इतना makeup हमारा हो चुका था और मुझे ध्यान आया कि मैंने लेंस लगाने हैं, तो अभी मैं लेंस लगाने वाली हूँ इनको। आप बताइएगा कि कैसे लग रहे हैं। और यहाँ पर गाला के लेंस यूज़ कर रही हूँ मैं, और लेंस मैंने लगाया है यहाँ पर ग्रे इनको, और काफ़ी अच्छे लगेंगे, ये देख सकते हैं।
अभी मैं दोबारा से एक बार बेस को तो सेट ज़रूर करूँगी, ये देख सकते हो कितना अजीब हो गया है, लेकिन प्रॉपर ठीक हो जाता है बिल्कुल, आप देखेंगे लास्ट में। इसके बाद बेस को मैंने सेट कर दिया था, इसके बाद लगाया है मैंने कॉन्ट्यूर किया है। कॉन्ट्यूर मैंने शुगर की पैलेट में से किया है, पाउडर कॉन्ट्यूर है, ये देख सकते हैं। और इसमें हाइलाइटर मिल जाता है आपको और ब्लशर मिल जाता है, तीनों एक ही पैलेट में मिल जाते हैं। चिक कॉन्ट्यूर मैं कर चुकी थी, अभी मैं नोज़ कॉन्ट्यूर कर रही हूँ और अब ब्लशर भी इसी पैलेट किट से करूँगी। मुझे दो ब्राइड करने थे तो मैं जल्दी जल्दी प्रोडक्ट अलग अलग नहीं लेती हूँ, ये रहता है कि चलिए इसी में से कर लीजिएगा। और ब्लशर मैंने थोड़ा नोज़ पर भी लगाया है और चिक एरिया पर भी लगाया है, ये देख सकते हैं। उसके बाद अच्छे से आइज़ के नीचे जो आपने कॉम्पैक्ट पाउडर लगाया था उसे अच्छे से सेट कर दीजिएगा और फिर लगाइएगा हाइलाइटर। हाइलाइटर यहाँ पर मैं ओडबो का यूज़ कर रही हूँ। इनके लहंगे में ज़्यादा सिल्वर शेड था तो मैंने हाईलाइटिंग एरिया पर भी सिल्वर दिया है और नोज़ पर भी जो हाइलाइटर यूज़ किया वो सिल्वर किया है। काजल यहाँ पर मैं हल्का सा इनको ग्रीन कलर का यूज़ कर रही हूँ और ज़्यादा नहीं लगाऊंगी बिल्कुल भी, थोड़ी सी ले पतला लगाऊंगी और उसके बाद हल्का सा इसको मर्ज कर दूँगी। ज़्यादा नहीं फैलाना चाहती थी, ये चाहती थी कि आइज़ में जो काजल है वो अंदर ही अंदर रहे, ज़्यादा फैला हुआ ना दिखाई दे। इसके बाद मस्कारा अप्लाई कर लेंगे। मस्कारा भी मैं मेबलिन का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास ये टूल्स नहीं है तो आप बिंदी का कार्ड लेकर उससे भी इजीली लगा सकते हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। आई लैशेज मैं यूज़ कर रही हूँ पीएसी की ही और इस तरीके से ग्लू लगा देंगे और एक सेकंड के लिए छोड़ेंगे और फिर अप्लाई कर देंगे, क्योंकि आप डायरेक्ट एकदम गीली लगाते हैं तो अच्छे से चिपकती नहीं है, तो थोड़ा वेट करिएगा और फिर लगाएगा, ये देख सकते हैं। और दोनों आइज़ में कर देंगे। अब लगाएंगे जेल लाइनर। जेल लाइनर मैं यहाँ पर पर्पल का यूज़ कर रही हूँ, मीडियम बजट में आ जाता है, लॉन्ग लास्टिंग रहता है काफ़ी। तो यहाँ पर जेल लाइनर लगाया है और मैंने अंदर ही अंदर रखा है। आप एक आइज़ का लुक देख सकते हो। अभी हम दूसरी में अप्लाई करेंगे और ये देख सकते हो मेरे हाथ में, ऐसा नहीं कि मैं कोई प्रोडक्ट बताती नहीं हूँ या छुपाती हूँ, सामने ही आपको प्रोडक्ट वीडियो में दिखा रही हूँ ताकि मुझे स्क्रीन पे ना लगाने पड़े। और जो भी प्रोडक्ट दे रही हूँ उसके हो सकेगा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आईलैश के बाद एक बार फिर से मस्कारा अप्लाई करेंगे और अब ले लेंगे लिप शेड। लिप शेड में थोड़ी मुझे प्रॉब्लम हो गई थी, मैंने ध्यान नहीं दिया, इन्होंने मरून लहंगा पहना था, मैंने दूसरी ब्राइड का जो शेड था रानी कलर वो अप्लाई कर दिया, लेकिन उसके बाद मुझे दोबारा इनके मरून लगाना पड़ा। लेकिन मैं हमेशा जब भी लिपस्टिक लगाती हूँ तो ब्रश की हेल्प से लगाती हूँ। ब्रश मैंने वेगा का यूज़ किया है। आउटलाइन बनाने के बाद एक बार फिल फिल कर लेते हैं और अब मैं शेड लगाऊंगी इनके दोबारा डार्क। makeup फिक्सर मैं हमेशा फेसिस का यूज़ कर करती हूँ या पीएसी का, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कर सकते हैं। अगर आपके बजट में नहीं है ये दोनों तो माई ग्लैम का ले सकते हैं। इनका makeup बेस आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है, कहीं पर भी कुछ एक्स्ट्रा नहीं लग रहा है। और आपके पास अगर कंसीलर नहीं है तो आप वाइट वाली स्टिक जो है आपके पास उसको मिक्स करके कैसा भी शेड आप बना सकते हैं।
उसके साथ कोई भी शेड मिक्स करके ये देख सकते हैं। अभी मैं इनको ज्वेलरी कैरी करा दूंगी और उसके बाद इनका हेयर डू वगैरह करेंगे। अच्छा लगे मुझे बताइएगा और ये ट्रिक पसंद आए बताइएगा। आप और भी मेरे वीडियो देखना चाहते हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं, आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को देख रहे हैं तो मेरी बहुत सारी वीडियो हैं, उन्हें देखिएगा। अगर आप सीखना चाहते हैं makeup वगैरह, हेयर कट वगैरह या ब्लीच फेशियल कुछ भी, ये मैं थोड़ा बाद में देखती हूँ, मुझे makeup में कुछ कमी लगती है तो कुछ नया करती हूँ। ये सिल्वर कलर का मैंने ग्लिटर लाइनर लिया है, ऊपर ब्रोबन एरिया के पास लगाया है हल्का सा, इससे बहुत अच्छा लुक आता है और आपकी जो हाईलाइटिंग एरिया वो उभर के आता है। आप देख सकते हैं इनका makeup और ये बेस जो भी आपको अच्छा लगा मुझे बताइएगा। और ये गजरे मैंने खुद बनाए थे, इसकी वीडियो शेयर करूंगी अपने चैनल ऑल अबाउट हेयर पे। आपको अच्छी लगेगी तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी। और ये देख सकते हैं लगने के बाद भी कैसा लगेगा। मैंने रोज़ की पंखुड़ी को तोड़ तोड़ के खुद ही बनाए थे, क्योंकि मुझे था कि हम इतनी सारी जुड़ा पिन वगैरह लगाते हैं एक एक रोज़ में तो वो ना लगे, कम में ही कम पिन का ही यूज़ हो। दूसरी ब्राइड भी लहंगा वगैरह कैरी कर चुकी है और मैं makeup स्टार्ट करने वाली हूँ उनका भी। और ये देख सकते हैं इनका फाइनल लुक। अगर और इनकी सिस्टर को भी दिखाती हूँ आपको, उनका भी makeup मैंने शूट किया हुआ है। अगर आप कहेंगे कि हाँ वो makeup भी आपको देखना है, अच्छा लगा, क्योंकि दोनों के स्किन टोन में उन्नीस बीस का फ़र्क था, तो दिखाऊंगी आपको किस तरीके से क्या करना चाहिए। तो आप भी एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और ये है इनके साथ इनकी सिस्टर, इनके रील्स वगैरह देखना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम फेसबुक पर देख सकते हैं। और अगर आपने इनका फेशियल और ब्लीच का वीडियो नहीं देखा है कि सेंसिटिव स्किन पर अगर आपको समझ नहीं आता है, हेयर बहुत ज़्यादा है, सेंसिटिव स्किन है, ब्लीच असर नहीं करे, तो किस तरीके से करना, वो वीडियो जरूर देखिएगा। आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और अच्छा लेके, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।